हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज देखिए हम बहुत यम्मी, बहुत टेस्टी सी रेसिपी लाए जो कि पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। और ख़ास तौर से ये उन मिठोरों के लिए है, यानी जो मीठा बहुत पसंद करते हैं, उनको एक तलब जैसी लगती है कि तुरंत कुछ मीठा चाहिए, तो ये उनके लिए है जो कि पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो ये हमने कुछ ले ली हैं ब्रेड, इनके हम कर लेंगे टुकड़े चार पीसेस में। आप चाहें तो आप दो पीस भी कर सकते हैं और आप चाहें तो आप सब पूरा भी रख सकते हैं। तो इसी तरह से सारे हम पीसेस कर लेंगे। ये देखिए कर लिए हैं हमने सारे पीसेस। बहुत यम्मी नाश्ता है। एक बात और गाइस, हमारी थोड़ी सी हमारे बच्चे की तबीयत ख़राब थी, इस वजह से कल की वीडियो नहीं आ पाई है। और आप लोग जैसा कि सुन रहे होंगे तो आवाज़ से भी पता चल रहा होगा थोड़ा सा तबीयत हमारी भी ख़राब है, कोल्ड हुआ है, बुखार वगैरह हो गया था इस वजह से। तो अब देख लिए इन कटी हुई स्लाइस को हमने दो से तीन स्पून घी डाला है और उसमें हमने इस तरह से डाल दिया है फ्राई होने के लिए। और धीमी फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे हल्का क्रिस्पी होने तक। ये देखिए क्रिस्पी हो चुका है, तो ये देख सकते हैं इस तरह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप क्रिस्पी कर देंगे तो थोड़ा सा चूई टाइप के बन जाएंगे, इसलिए हमने इतना सा क्रिस्पी किया है कि ये हम अगर आगे ऐड बनाएंगे इनकी रेसिपी तो ये अच्छे से हो जाएंगे। तो ये देखिए, ये देखिएगा इस एक ग्लास हमने ले लिया है दूध। तो अब डेढ़ ग्लास इसमें दूध लिया है तो एक ग्लास तो उसमें हमने ऐड कर दिया है, आधा ग्लास दूध आगे हम ऐड करेंगे, तो आप लोग देखते रहिएगा। तो इस तरह से देखिए वही हमने कढ़ाई ली थी जिसमें आपको ये दिख रहा होगा ब्लैक ब्लैक, तो इसमें ब्रेड, जिसमें ब्रेड हमने फ्राई किए थे बस वही हमने ले ली है। ये देखिए हमने लिया है half tablespoon custard powder. आप एक टेबल स्पून भी ले सकते हैं, क्यों? क्योंकि आपको जिस हिसाब से थिक चाहिए बस उसी हिसाब से ले लीजिए। तो देखिए हाफ ग्लास दूध हमने अब इसमें ऐड कर दिया है कटोरी में अपनी, जिसमें हम कस्टर्ड पाउडर को जिसमें हमने कस्टर्ड पाउडर को घोल दिया है। और ये देखिए अब हमारे दूध में भी अच्छे से बॉयल आ गया है, तो इसमें हम कस्टर्ड पाउडर अपना ऐड करेंगे। तो ये देखिए पहले हम ऐड करेंगे चीनी, तो इसमें पाँच छः छः स्पून चीनियाँ चीनी हम ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हैं कि जैसा मीठा आपको पसंद हो। तो हमने लगभग लगभग पाँच से छः स्पून चीनी ऐड कर ली है और उसको चलाते हुए पका लेंगे जिससे कि चीनी भी मेल्ट हो जाए। और जो कस्टर्ड पाउडर रखा था उसका यूज़ हम चीनी मेल्ट होने के बाद करेंगे, क्योंकि चीनी जो मेल्ट होती है ना तो उसकी भी चाशनी पतली, दूध पतला हो जाता है इस वजह से। तो ये देखिए अब हम अपने कस्टर्ड पाउडर को इसे चलाते हुए डालेंगे, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर है ये नीचे बैठ जाता है, इस वजह से इसको हम चलाते हुए इसमें ऐड करेंगे और जब तक बॉयल नहीं आ जाएगा तब तक इसको हम ऐड करते रहेंगे।
गाइस, इसकी एक चीज़ हमने फील करी है, जैसे कि अगर हमारी तबीयत ख़राब है और जिसके घर में छोटे बच्चे होते हैं, उनको ज़रूर थोड़ा चटर पटर खाने का मन होता है ना कि हमें मीठा खाना है या हमें नमकीन खाना तो उनके लिए ये रेसिपी बहुत अच्छी है, क्योंकि तबीयत ख़राब होने में ज़्यादा देर किचन में खड़े होने का मन नहीं करता बिल्कुल भी। तो ये लगता है कुछ ऐसी सी रेसिपी हो हल्की सी जो पाँच से दस मिनट में बनकर तैयार हो जाए। तो ये रेसिपी उन लोगों के लिए बहुत बेस्ट है जो पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए, इस तरह से चलाते हुए इसको हम गाढ़ा कर लेंगे, अच्छे से पका लेंगे। जितना थिक चाहिए आपको बस उतना ही थिक चाहिए। तो हमने ज़्यादा थिक नहीं करा हुआ है, हमने हल्का सा थिक किया हुआ है क्योंकि इससे हम सॉफ्ट बना रहे हैं। ये देखिए हमारा ठंडा हो जाएगा, अब उसको बाद में यूज़ करेंगे। तो इस तरह से देखिए गाइस, इस तरह से आप टिफ़िन बॉक्स या एयर टाइट जार में भर करके इसे रख सकते हैं स्टोर करके। जब आपका खाने का मन हो बस तुरंत निकाला और सर्व कर दिया। सर्व करना आगे हम बताएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम अच्छे से रख देंगे, मगर हम इसमें अभी रख नहीं रहे हैं, हम सारे पीसेस ऐड करेंगे क्योंकि हमें तुरंत सर्व करना है सबको, इस वजह से। तो ये देखिए अपने इसी कढ़ाई में हम अपना पीसेस ऐड कर देंगे। तो ये हल्के हल्के फ्राई हैं, इस वजह से ये बहुत जल्दी सौगी हो जाएंगे, तो इनको हम आराम से दे सकते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट कुछ रखे हमारे पास, वो हम ऐड करेंगे। ये देखिए हमने नारियल ऐड कर दिया है, पाँच से छः बादाम ले ली हैं, किशमिश और काजू पास्ता ये सब ले लिया है। जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास अवेलेबल हो वो आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने हमने इसे सर्व कर देना है। तो देखिए देखने में कितना यम्मी लग रहा है और पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। हमारे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आया, तो आप भी अपने बच्चों को ये सब बना कर दीजिए, वो प्रेम से खाएंगे और उन्हें अच्छा भी लगेगा। अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो आपको तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, और कमेंट कर कर ये भी बताइएगा कि आपके लिए हम आगे कौन-कौन सी रेसिपीज़ ले कर के आएँ। Thank you, bye, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।